ओ इस धर्ती पे ना जाने ये आस्मा क्यूं है तेरे मेरे बीच में ये जहां क्यूं है इस पार हम तरसे उस पार तुम तरसे हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूटूब चैनल मैथ मस्ती पर दोस्तों मैं हूँ भी भी नहीं आदा वर आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं रिजनिंग ये गुरूप D के लिए स्पेसल होगा जो 2018 में कोश्चन पूछे गए हैं गुरूप D में रिजनिंग डाइडेक्शन से तो डाइडेक्शन यानि दीसा तो इससे हम आपको सवाल करवाने वाले हैं इससे पहले थोड़ा सा हम आपसे दो मिनट बेसिक बात करें दीसा के बारे में ठीक है न जादा समय नहीं लगेगा थोड़ा सा बेसिक बता देंगे न सारा सवाल धुआ धुआ उर जाएगा डिग्री में जो मुरने उरने वला होता है वो सवाल आपको बहुत प्रोबलम करता होगा ये खतम हो जाएगा सुनिए दीसा का ग्यान आपक तो सब जान जाएगा उसे उपर उसे उत्तर ये क्या होगे आपका उत्तर हो गया और आपको रियल में पता होगा कि उत्तर के अपोजिट दक्छिन होता है तो अगर यहां उत्तर है तो इसके अपोजिट में क्या हो जाएगा ये दक्छिन हो जाएगा ये बात भी आपको पता है, दोस्तों सिंपल बात समझे, जब आप उत्तर की तरफ जाते रहिए गया ना, दाहिना हाथ पुरवदिशा में होता है, ऐसे दाहिना हाथ को सुध माना गया है, बाया को सुध माना गया है, और पुरवदिशा को आप सुध मान सकते हैं, सुर्ज देवता उधर से ही निकलते हैं, ये दाहिना हाथ हमेसा पूरब में है, दाहिना हाथ कहां? पूरब में, और ये पूरब का पॉजिट क्या होता है? ये बात किसी से छुपा हुआ है? क्या? पस्चिम होता है, तो पस्चिम हो जब इतना बात आप समझ गए हैं तो अब एक बात और समझ लिजी दिशा को ऐसे जान लिजी ऐसे जान लिजी ये दिशा इन दो के बीच में है उत्तर और पुरव के बीच में इसको उत्तर पुरव कहिएगा इसको क्या कहिएगा उत्तर पुरव अच्छा ये दिशा किन दो दिशा के बीच में है तो दक्षिन और पुरव के बीच है तो दक्षिन पुरव कहिएगा अच्छा ये दिशा जरा देखिए तो किसके किसके बीच आ रहा है दक्षिन और पस्चिम के बीच यानि इसको दक्षिन और पस्चिम कहिएगा ये दिशा जरा देखिए तो किसके किसके बीच है उत्तर और पस्चिम के बीच यानि इसको उत्तर और पस्चिम कहिएगा क्या बात है मतलब एकदम असानी से बिलकुल आपको समझ में आ गया होगा कि किस दिशा को हम क्या बोलते हैं अब जब गोर करिएगा दोस्तों कि आप जब विर्ट देखते होंगे तो विर्ट में केंदर पर 360 डीडी का कुन बनता है 360 डीडी का कुन बनता है यानि एक पूरा गोला कार जब हो जाए पूरा घूम जाए तो 360 इसको जब पूरा घूमा दीजेगा पूरे को जोड़ दीजेगा 360 का कुन होगा जिसमें आप जान लीजे ये सारे 45-45 हो गए 45-45-45-45-45-45-45-45-45 ये सब ना 45-45 डीडी का कुन हो गया यानि हम ये भी कह सकते हैं कि जब कोई आदमी इधर से आया और सीधा इधर चला गया मतलब क्या कि उत्तर से आ रहा था दक्षिन के तरह लेकिन सीधा पूरा घूमुर गया तो ये 45-45-45-90 डीडी का कुन बना लिया यानि कि अब आप इसको ऐसे समझे ये 90 डीडी ये 90 डीडी ये भी 90 डीडी ये 90 डीडी उपर में होता है अगर कोई वेक्ति अगर सवाल ये कहता है कि कोई वेक्ति जो है उत्तर की ओर जा रहा था और 90 डीडी डाहिना मुर गया तो 90 मुरे तो सीधे इधर मुरा दीजिए उपर की ओर या उत्तर की ओर जा रहा था आपका दाहिना हाथ यही है और आपका बाया हाथ यही है दाहिना मुरना या दक्षिना वर्थ कहेगा तो दाहिना ही मुरियेगा अब बाया कहे या बामा वर्थ कहे तो बाया मुरियेगा अच्छा घारी के दिसा में कहे घारी के सुई के दिसा में कहे तो दाहिना ही मुरियेगा और घारी के कहेगा कि सुई के विपरित दिसा में तो बाया मुरियेगा ये दाया बाया आपके हाथ के हिसाब से होगा आपके दिसा देखिए अब कोई वेक्ती इधर जा रहा है और फिर दक्षिन की ओर 90 डिग्री मुरेगा 90 डिग्री मतलब सिधा ऐसे हो जाना है अब बताईए अगर किसी का फेस उत्तर की ओड है और ये 45 डिग्री दाहिने मुर कर देख रहा है तो 45 तो इधर देखेगा इधर डाइरेक्ट देखता तब तो ये पूरा 90 का कौन बन जाता ना एक खड़ी हो एक पड़ी हो तब बनता है 90 डिग्री का कौन लेकिन ये इधर चल गया तो 45 हुआ तो मैं ये कह रहा था कि कोई वेक्ती अगर उत्तर की ओर देख रहा है और तब 45 डिग्री दाहिने मूर कर अब देख रहा है इसका मतलब अब किस दिशा में देख रहा है तो जरा समझे उसे उपर यानि उसे उत्तर होता है और इधर होता है दाहिना हाथ के दिशा में पूरब यानि कि ये बेक्ती अब जो जिधर देख रहा था ये उत्तर पुरब के दिशा में देख रहा था समझ गए होंगे? अगर कोई बेक्ती दक्षिन की ओर देख रहा था और कहेगा कि 45 डिगरी दक्षिना बर्त दिशा में घूम कर अब देख रहा है तो अगर इधर है तो दक्षिन किधर होगा अगर कोई बेक्ती नीचे के तरफ आ रहा है तो दाहिना हाथ इधर हो जाएगा तो दक्षिना वर्त 45 डिगरी इतने मुड़ेगा लेकिन कोई बेक्ती दक्षिन की दिशा में देख रहा था और फिर दाया 90 डिगरी मुड़ता है तो दाया देखे इधर है इधर दाया है इधर तो इधर 90 डिगरी मतलब सीधा ऐसे हो जाना समझेगी नहीं यानि आप ये बात समझ गये होंगे आप देखिए हम आते हैं सवाल पर आप जटाक से सवाल बना दीजेगा सवाल है क्या देखो सवाल है ये भईया यादी कमपास पर पुर्व उत्तर पुर्व हो जाता है तो पस्चिम क्या बन जाएगा देखिए तो जरा एक बात यादी कमपास पर अच्छा ये देखिए दीशा आपका ऐसी ही नहीं सब आप जानते हैं कि ये उत्तर है, ये दक्षिन है, ये पूरव है, ये पस्चिम है, ये है दक्षिन और पूरव के बीच, ये है आपका दक्षिन पस्चिम के बीच ये है आपका उत्तर पस्चिम के बीच उत्तर पस्चिम, ये है आपका उत्तर और पूरव के बीच उत्तर पुर्व हो जाता है, मतलब ये पुर्व जो है ना पुर्व, ये वाला पुर्व, ये कहां चल जाता है, उत्तर पुर्व के जगह, तो माली जी मारकर है, इसको ऐसे घुमाएंगे, तो ये घुमेगा, तो ये भी घुमेगा, मतलब जितना मारकर उपर के तरफ ये वाला सीरा जाएगा तो ये बला सीरा नीचे के तरफ आएगा तो ये सीरा चला गया यहाँ पर तर निशित है देखे ये बला यहाँ गया यहाँ पर आजाएगा यहाँ पर आजाएगा तो अब देखे ये चल गया यहाँ तो ये आजागा यहाँ यानि पस्चिम आजाएगा दक्षिन पुर्व यहां चल जाए तो पस्षिम क्या बन जाएगा तो पस्षिम कहां चल जाएगा दक्षिन पस्षिम के पास चल जाएगा नहीं ऐसे घुमाईएगा तो इसे न हो जाएगा दक्षिन पस्षिम के पास आजाएगा पस्षिम यानि पस्षिम क्या बन जाएगा तो प्रिकुल आसानी से आपको समझ में आया होगा आईए अगला सवाल देखते हैं देखिए एक सवाल ये 2017 का भी सवाल है कोई बात नहीं कहता है ये रेलवे एंटीपीजी ऑनलाइन पड़िक्छा उनीज जनवरी 2017 पुछा गया अरुन का मुह उत्तर पस्चिम दिशा में है व उना एक बारवा घड़ी के सुई के विपरी दिशा में 90 गड़ी घुनता है अब उसका मुह किस दिशा में है दोस्तों इसको मैं कहीं तरीके से आपको बनाने का तरीका बताऊंगा और दोनों तरीके जो मैं बताऊंगा अभी वो आपको बिल्कुल असान है तो कहीं तरीक अपका उत्तर ये होता है पस्जिन उत्तर पुर्व याद हो गया धक्छीन और ये हो जाता है दक्छिन पस्जिन और ये हो जाता है उत्तर पस्जिन सवाल क्या कहता है अरुन का मूं उत्तर पस्सिम दिसा में है अब कहता है वा पहले घाडी के सुई के दिसा में 90 डिग्री घुमता है इधर था 90 घुमेगा तो इतना तो 45 होता है 45 नब्बे यानि इधर हो जागा दक्षिना बर्द दिसा घुमा अब इधार हो गया, फिर घारी के सुई के विप्रित दीशा में 180 डिग्री घुमता है, इधार था 180 विप्रित घुमने का मतलब जो तो एकदम अपाउजिट हो जाना, कहा है देखिए 90, अब फिर देखिए 45, 45, 90, तब पूरा 90, 90, 180 हो गया ना, यानि अब जस्ट इधार हो अब सवाल कहता है, 180 डिग्री घुमता है, घारी के सुई के विप्रित दीशा में 90 डिग्री घुमता है, घारी के सुई के विप्रित दीशा में, घारी के सुई के विप्रित, तो ऐसे चलेगा तो घारी के दीशा हुआ, और विप्रित दीशा मतलब उल्टा, तो 90 डिग्र आएगा 90 degree मतलब यहां आगया 45, 45, 90 यानि दक्षिन पुर्व में हो जाएगा option D, दक्षिन पुर्व उसका answer हो जाएगा दोस्तो एक तो आपको यह तरीका है दूसरा तरीका आप इसको ऐसे बना सकते हूँ कैसे बताओ मैं? देखो और उनका मुह उत्तर पस्सिम दिशा में है तो पहले समाझ लेना कि उत्तर इधर होता है पस्सिम इधर होता है तो इसका उत्तर पस्सिम में रहा होगा तो यह उत्तर पस्सिम हो गया काया कि उपर उत्तर इधर हो जाता पस्सिम इतना पहला बात कर लिए, अब चलते हैं आगे, अब कहता है कि घरी के सुई के दिशा में 90 डिग्री घुमता है, 90 डिग्री घरी के सुई के दिशा में राइट गया ता प्लस लिख देंगे, लेट गया तो माइनस लिख देंगे, और फिर घरी के सुई के विपरी दिशा में 180 degree, तब माइनस 180 degree कर देंगे, घरी के विपरी दिशा में, इस लेट गया, पुना है एक बार घरी के विपरी दिशा में 90 degree घुमता है, यानि लेट ही घुमता है, नहीं, अब इस माइनस बाला 90, पलस बाला 90 खतम, 180 उल्टा मुड़ेगा, बताइए उत्तर पस्चिम के बानते हैं कि इधर होता है आपका क्या होता है पूरव, नीचे आते तो आता दक्षिन, यानि ये घरी इधर जो जाएगा, चुकि इधर से एक सोसी होने का मतलब जस्ट अपोजिट हो जाना, यानि दक्षिन और पस्चिम के बीच में, सरी पूरव है, ये पूरव है, तो दक्षिन और पूरव के बीच में, यानि दक्षिन पूरव हो जाएगा, तो 90 पलस, 90 माइनस, 45 पलस ये सब करके भी आप आसानी से बना सकते हैं, देखिए, इस सवाल को, मली का उत्तर दिशा की और एक किलो मीटर चलती है, तो कुछ नहीं करना है, उत्तर दिशा में एक कि अब हो गया, यहां पहुँच गए, उसकी आरामबिक इस्थिती के अनुसार अब वह किस दिशा में है, अब तो वह यहां है, लेकिन आरामबिक इस्थिती के अनुसार किस दिशा में, तो यहां से इधर जाती, इधर जाती तब तो पूरव होता, इधर जाती तब तो उत् उत्तर पुर्व में गई है, उत्तर पुर्व कहां है, उत्तर पुर्व आपका एंसर हो जाएगा, ठीक है, चलिए, अगला सवाल आईए, अब देखो इतना असानी से, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, तो साथ कोई आपको नहीं समझा पाएगा, देखिए, कहता है अनन्या पुर्व की तरफ तीन किलोमीटर दुरी तक चलती है फिर दाय मुर जाती है और एक किलोमीटर तक चलती है अब वो अपनी प्रारंभी की स्थिती से किस दिशा में है दोस्तों मैं पूरे सवाल पहले क्यों पढ़ा कभी कभी सवाल ऐसा होगा कि इतना किलोमीटर दाय चला फिर बाय मुर कर इतना चला फिर दाय मुर कर इतना चला फिर दाय मुर कर इतना चला और अन्ति में पूछ लेगा कि बताईए कुल दूरी कितना चला तक कुल दूरी पूछ देगा कि सौब जोर लेते हैं कि कितना चला इसलिए सवाल पूरा पढ़ना जरूरी है, आईए, अनन्या पुर्व की तरफ तीन किलोमीटर की दूरी तक चलती है, अनन्या पुर्व की ओर तीन किलोमीटर चलती है, पुर्व की ओर तीन किलोमीटर अनन्या को चला दिया, फिर दाई और मुर जाती है और एक किलोमीटर च जला दिया, अब वो अपनी प्रारंबिक स्थिती से किस दिशा में, यहां से इधर है, इधर जाती तता पूरब होते जाता, इधर आती तो दक्षिन होता, यानि इधर गई है तो दक्षिन पूर्व में गई है, दक्षिन पूर्व कहां है, option A में, यानि option A बिल्कुल सही, ठ ठीक है? चलिए. अब देखिए. फिर डिगरा डिगडी बला सवाला गिया. कहता है एक ब्यक्ति का मुख दक्षिन दिशा की ओर है, वह घरी के सुई के बिपरी दिशा में 135 डिगडी गूंता है, उसके बाद घरी के सुई के दिशा में 180 डिगडी गूंता है, अब उसका के सुई के विपरित दिशा में 135 डिगरी घुमता है 135 डिगरी लेप्ट घुमा है तो इसको माइनस लिख देना है और उसके बाद घड़ी के सुई के दिशा में 180 डिगरी घुमता है घड़ी के सुई के दिशा में right 180 डिगरी घुमता है right ठीक है, अब चलिए, अब क्या करना है, यह बड़ा है, यह छोटा है, तो घटा लिजी आएगा तो इपलसे में, 10 में से 5 गिया 5, और यह बच गिया कितना, यह 17 में से 13 गिया तो 4, यानि 45 डिग्री राइट, 45 डिग्री राइट, मतलब वेक्ति नीचे के तरफ देख रहा थ शुरू में बोला था न, एक वेक्ति का मुख दक्षिन दिशा, तो राइट जाएगा 45 डिग्री, आप ही बताइए 45 डिग्री राइट जाएगा, इधार होता है दक्षिन, इधार जाता था आता पस्चिम, यानि वो वेक्ति दक्षिन पस्चिम में है, दक्षिन पस्चिम हैं कि ये सवाल कई बार रिपीट करा है तो इसको देखा जाए पस्षिम को मुख करके खड़ा बेकती दक्षिना बर्दिशा में 45 डिगरी गुमता है फिर उसी डिशा में 180 डिगरी और फिर वामा बर्दिशा में 270 डिगरी गुमता है वह किस डिशा की और मुख करके अब है ठीक है पस्षिम की और मुख है अब काम कर लेते हैं यहां से पहले बोलता है खड़ा बेकती दक्षिना बर्दिशा में 45 डिगरी गुमता है 45 डिगरी दक्षिना यानि राइट गुमा है ता प्लस लिखेंगे लेट गुमेगा माइनस लिखेंगे फिर उसी डिशा में 180 यानि फिर 180 डिग्री राइट अब चलिए और फिर कहता है तब लास्ट में फिर बामा भर दिशा में 270 डिग्री यानि 270 डिग्री जो घूमेगा वो लेट घूमेगा माइनस कर दिए हो गया वह किस दिशा की और मुकर के खड़ा है इसको हल कर लेते हैं इन दोनों में अंतर कितना का गया बते ये 90 का और इन 90 क्या माइनस में क्योंकि ज़ादा है तो माइनस 90 पलस 45 तब माइनस 45 बचाएगा इन दोनों का जब काम होगा घटाओ तो तो माइनस 45 यानि माइनस होने का मतलब लेट घूमना तो जो आदमी पस्चिम जा रहा था माइनस 45 तब इधर चल जाएगा 90 तब सीधा नीचे आता इधर जाएगा इधर पस्चिम होता है नीचे दक्षिन होता है यानि दक्षिन पस्चिम में दक्षिन पस्चिम आपका अंसर हो जाएगा दक्षिन पस्षिम अउप्शन सी हो जाएगा काता है सुर्या पुरुब दिशा की और मूह कर के खरा है और उसके बाद बामा बरदिशा में 35 डिगड़ी उसके बाद फिर से दक्षिना बरदिशा में 90 डिगड़ी गुं जाता है अब उसके सामने कौन्सी दीसा होगी पहला देख लो कि इधर घुमा हुआ था सुडिया पुरव दीसा की और मूँकर के खरा है दाहिना में पुरव होता है, शुद्ध चीज होता है दाहिना और सुद्ध दीसा इधर पुरव ले लिए चलो, अब कहता है सुर्याप पुर्व की दिशा की और मों करके खड़ा है फिर वह दक्षना बरतिशा में 45 डिगरी घुमता है एक बात बताईए, पहले 45 डिगरी राइट घुमा 45 डिगरी राइट घुमा, प्लस लिख दिया उसके बाद 12 बरतिशा में 135 डिगरी तो माइनस लिख दिजिया है, 135 डिगरी लेफ्ट में अब कहता है उसके बाद फिर दक्षना बरतिशा में 90 डिगरी घुमता है दक्षना यानि राइट, 90 डिगरी घुमता है किधर? राइट में घुमता है प्लस कर दिया, अब कहता है उसके सामने कौन सी दिशा है, एक बात बता लिजे, यहाँ देखिए, तो यह 90 और इसमें कितना का अंतर, 45 का, यह 45 माइनस में, यह माइनस 45 पलस 45 के साथ खतम, क्योंकि 90, 45, 135, साथ 135, पलस माइनस अब 0, यानि उस जीधर देख रहा था, उधरे अभी भी देखेगा, उस देख रहा था, पुरव में न, अभी भी पुरवे देखेगा, आपसन D आपका अंसर हो गया, पता है यह भी सवाल आपको, गुरुप D के एकजाम में, एक नवंब कहता है, रागु सुबा पुरुप की ओर समुख होता है, फिर वह पहले 90 डिगरी दक्षना बर्त गुम जाता है, और फिर 135 डिगरी बामा बर्त गुम जाता है, अब वह कौन सी दिशा की ओर समुख है, रागु सुबा पुरुप की ओर समुख है, माने पुरव के दिशा मे उसका मुखा है अब काता है पहले वह 90 degree दक्षिना बढ़ तो 90 degree right तो प्लस में लिख दिया फिर काता है और फिर 135 degree बामा परत घुमता है तो minus में 135 degree लिख देंगे क्योंकि left घुमा है तो कितना बचा, minus में 45 degree बचा 45 degree यानि left होगा तो यहां से वो left जाएगा, इधर जा रहा था, बाया हाथ इधर होगा, left 45, 90 जाता था सीधा उपड़ हो जाता उत्तर, लेकिन यह जा रहा है पूरब और उत्तर के बीच में, इधर होता, उत्तर, इधर है, पूरब, उत्तर पूरब आपका एंसर, option D, उत्तर पूरब आपका नागार जुन एक सुटिंग अस्थल पर है, और पसिम के और समुख है, पहले वो 45 डिग्री दक्षिनाबर्थ घुनता है, और फिर उसी दीशा में 180 डिग्री घुनता है, और फिर 270 डिग्री बामाबर्थ घुनता है, अब वो किस दीशा की और समुख है, क्या बना सकते है 2018 के सवाल है option भी दिये हुए है और answer option भी है तो आप इसको बना कर खुद आप try करिए कि क्या आप इस सवाल को बना सकते हैं चलिए हम अगला सवाल पढ़ाते हैं उत्तर की और समुख एक वेक्ति 270 डिग्री दक्षिनावर्थ घुनता है और फिर 90 डिग्री बामा पर घुनता है अब वह किस दिशा के समुख है क्या ये भी सवाल जो 2018 में पुछा गया था बना सकते हैं बना के इसका भी जवाब जरूर आप comment box में लिखेगा दोस्तो मुझे उमीद है कि आपको कहीं भी दिक्कत नहीं हुआ होगा और बहुत असानी से आप सीख गया होगे अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो like जरूर करिएगा comment करके बताइएगा चैनल पर अगर नए है तो चैनल को subscribe करके bell icon दबाकर all notification पर set कर दीजे क्यों? क्योंकि जब भी हम वीडियो डालते हैं बीपिन सर पीडियेफ नाम से टेलिग्राम पर चैनल बना हुआ है तो आहां से टेलिग्राम पर जोइन हो जाईए ताकि आपको पीडियेफ मिल सके और आप रैक्टिस कर सके ठीक है? थैंक्यू, best of luck